क्या कभी आप लोगों ने सोचा है कि आजकल मार्केट में आपको 3D TV देखने को नहीं मिलते, 3D लैपटॉप्स देखने को नहीं मिलते, 3D टैबलेट्स नहीं है, ना ही 3D आपको Phones में देखने को मिलता है। लेकिन सबसे कमाल की बात है कि आज से 10 साल पहले ये सब कुछ था। 3D मोबाइल फ़ोन में भी था, 3D TV के अंदर भी था, 3D लैपटॉप में भी था, 3D के अलग अलग गेम्स भी आते थे, अलग अलग चश्मे आते थे, बहुत सारी चीज़ें थी। लेकिन 10 साल के बाद हमें लग रहा था हर जगह 3D 3D हो जाएगा, लेकिन कुछ भी हुआ नहीं। और क्यों आके 3D इतना प्रैक्टिकल नहीं है और क्यों यहाँ पे एक तरह से फेलियर भी साबित हुआ है और क्या फ्यूचर हो सकता है, इन सब के बारे में बात करेंगे। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहला सवाल है कि 3D का यहाँ पे राइज क्यों हुआ था और उन सब का जो क्रेडिट है वो जाता है जेम्स कैमरॉन की film अवतार को। और जो अवतार 1 थी वहां पे 3D का बहुत अच्छे तरीके से यूज किया था और बेस्ट शोकेस होता है 3D का वो देखने को मिला था। और उसके बाद से 3D का जो ट्रेंड चल पड़ा ना वो काफी कमाल का था, क्योंकि नई टेक्नोलॉजी काफी सारी नई चीजें उसके अंदर करी गई थी। और तो और अब सब कुछ यहाँ पे दोबारा से रेप्लिकेट करने की कोशिश की जा रही है अवतार 2 के साथ भी। हालांकि उसके बारे में ज्यादा जानकारी नहीं, क्योंकि वो ग्लास फ्री 3D लेकर आने वाली, जिसके अंदर चश्मा लगाने की भी जरूरत नहीं है, एक नए टाइप का 3D एक्सपीरियंस होगा। हालांकि उसके लिए हमें यहाँ पे थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा जब तक ये चीजें क्लियर नहीं हो जाती, लेकिन उसके बारे में वीडियो मिलता रहेगा आप लोगों को, तो सब्सक्राइब अगर आप लोगों ने नहीं किया तो कर सकते हैं। हालांकि अगर हम वापस आए 3D पे तो 3D का कंसेप्ट बिल्कुल सिंपल था। लेफ्ट आई की इमेज, राइट आई की इमेज, यानी कि जो लेफ्ट आई देखती है उसके लिए एक अलग इमेज बनाई जाती है, राइट आई के लिए अलग बनाई जाती है, दोनों में हल्के से एंगल का डिफरेंस रहता है। और जब दोनों इमेजेस अगर आप यहाँ पे देखते हैं अलग अलग एंगल से, तो हमारा जो दिमाग होता है वो मिलकर एक 3D इमेज बना लेता है। ये सिंपल वैसा है कि अगर आपने एक आंख बंद करी अपनी तो आपको एक 2D प्लेन दिखाई देगी, और राइट आई बंद करोगे तो भी 2D, और दो अलग अलग एंगल से हमारा दिमाग एक 3D इमेज को यहाँ पे क्रिएट करता है। यही सिंपल सा बेसिक फंडा था। और इसी तरीके से मार्केट में आपको दो टाइप के 3D देखने को मिले थे। पहला था पैसिव 3D, जिसके अंदर जो रेगुलर सादा ग्लास होता है ना, जब film देखने जाते हो वो लगाते हो, हल्का सा काला काला होता है, एग्जैक्टली अंदर जो काला लेंस होता है ना वो पोलराइजर होता है। और यहाँ पे एक ही प्रोजेक्टर यहाँ पे दो टाइप की इमेजेस को साथ में प्रोजेक्ट करता है, एक होती है लेफ्ट आई के लिए, एक होती है राइट आई के लिए, इसलिए उनके अंदर आपको हल्की सी शेडोज वगैरह भी देखने को मिलती है। और जो चश्मा आपने पहना है तो लेफ्ट से जो लेफ्ट आई की इमेज है वो आपको देखने को मिलेगी, राइट से राइट वाली, और उनको मिला के आपको एक 3D पर्सपेक्टिव देखने को मिलेगा। हालांकि पोलराइजर थोड़ा डार्क वगैरह रहता है, कई बार इमेज इतनी ब्राइट रहती नहीं है, इसलिए आपका जो एक्सपीरियंस होता है वो इतना ज़्यादा स्मूथ आपको देखने को नहीं मिलता, कई बार आपको हल्की सी डलनेस देखने को मिलती है। वही बात करें एक्टिव 3D, ये एक ज़माने में 3D TV में बहुत पॉपुलर था। और इसके अंदर बात ये थी कि जो 3D TVs होते हैं वहां पे एक साथ दो इमेजेस यहाँ पे दिखाई जा रही है, लेकिन जो चश्मा होता है ना उसके अंदर बैटरी लगती है और उसके अंदर आपको एलसीडी वाले ग्लासेस होते हैं, यानी कि ऐसे ग्लासेस होते हैं जिसके अंदर जो लेफ्ट आई रहती है, जब राइट आई की इमेज आ रही है तो लेफ्ट आई पूरी तरीके से बंद हो जाएगी ताकि राइट में आए, और जब राइट वाली इमेज आ रही होगी ना तो लेफ्ट वाली पूरी तरीके से बंद हो जाएगी, यानी कि आपको एक एक्टिव 3D का एक्सपीरियंस यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये चीज से अगर आप कोई पिक्चर वगैरह देख रहे हो तो आप एक 3D का यहाँ पे फील ले सकते हैं।
हालांकि दो अलग-अलग कॉन्सेप्ट थे, लेकिन मार्केट में इतने ज़्यादा खास सक्सेसफुल हो नहीं पाए। पैसे 3D ही ज़्यादा सक्सेसफुल है क्योंकि वो cinema हॉल में आज भी जिंदा है। एक्टिव 3D देखा जाए तो अभी सालों पहले पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। इसके साथ ही मोबाइल Phones में भी 3D आया था। HTC, LG ने कुछ Phones भी निकाले थे जिनके अंदर 3D था, यहाँ तक कि डुअल कैमरेज भी आते थे जिससे आप 3D फोटोग्राफ्स भी ले सकते थे। लेकिन प्रॉब्लम पता क्या थी, एक पर्टिकुलर एंगल पे एक चीज़ काम करती थी और एक अच्छी चीज़ यहाँ पर यह भी थी कि यहाँ पे आपको कोई भी चश्मा लगाने की ज़रूरत नहीं थी, आप डायरेक्टली मोबाइल फ़ोन में देख सकते थे कि 3D फोटोग्राफ मैंने कैप्चर करी तो दिख कैसे रही है। और एक काफ़ी इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस था जिसे आप एक एंगल पे देख सकते थे और किसी को फ़ोन पे अगर एक चीज़ दिखानी तो उसके हाथ में फ़ोन देना पड़ता था। ये चीज़ काफ़ी अच्छी थी। लेकिन इसके बाद बात किया तो मोबाइल फ़ोन में बात कर लेते हैं, तो इसको आगे लेकर गई आपकी अमेजन का जो फायर होता है फ़ोन, वो फायर फ़ोन में भी इसी टाइप का कंसेप्ट था, मल्टीपल सेंसर्स लगे हुए थे और फ़ोन को अगर आप थोड़ा हिलाते तो आपको एक थ्री डायमेंशनल पर्सपेक्टिव देखने को मिलता था। और इस चीज़ को और आगे लेकर गया था रेड का रेड हाइड्रोजन फ़ोन। वो चीज़ भी काफ़ी इंटरेस्टिंग थी कि आपको एक होलोग्राफिक डिस्प्ले, जिसके अंदर डिस्प्ले के अंदर आपको एक डेप्थ देखने को मिल रही थी। ये कॉन्सेप्ट देखा तो काफ़ी इंटरेस्टिंग था, काफ़ी सारी कंपनीज ने इसे इंप्लीमेंट किया, लेकिन ये चीज़ मार्केट में सक्सेसफुल अभी तक नहीं हो पाई और इसके मल्टीपल रीजंस हैं यहाँ पे। सबसे पहला है टेक्नोलॉजिकल लिमिटेशंस। मतलब आप खुद समझिए कि एक टीवी का मैं एग्जांपल लेता हूँ, 1080p 3D TV में अगर आप कोई 3D film देख रहे हैं ना तो उसका रिजोल्यूशन यहाँ पे हाफ हो जाता था, क्योंकि आधा रिजोल्यूशन जो रहता है वो लेफ्ट आई की इमेज लेगी और आधा रिजोल्यूशन राइट आई की लेगी, और फाइनल जो इमेज आप देखेंगे ना वो 1080p से हाफ रिजोल्यूशन की मिलेगी। इससे क्लैरिटी के अंदर एक प्रॉब्लम आ जाती थी और कुछ लोगों को यहाँ पे चश्मा लगाने के बाद 3D film देखने के बाद नौशिया जैसी प्रॉब्लम, चक्कर आने वाली प्रॉब्लम्स भी नोटिस की गई थी, क्योंकि हम इसके अंदर दिमाग को ट्रिक कर रहे हैं कि आप एक जगह बैठ के आपको एक 3D का एक्सपीरियंस मिल रहा है। ये एक चीज थी। इसके साथ ही बात की जाए तो एक cinema हॉल के अंदर एक्सपीरियंस 3D का एक बेटर लिया जा सकता है, क्योंकि वह कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट होती है, चारों तरफ अंधेरा होता है, प्रोजेक्टर, ग्लासेस, सब एक चीजें आपको एक परफेक्ट चीज देखने को मिलती है। इस टाइप का एक्सपीरियंस अगर आपको घर में लाना है ना, वो चीज़ बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होती है और हर कोई इसे अपने घर के अंदर क्रिएट नहीं कर सकता एक परफेक्ट 3D का एक्सपीरियंस। और ये एक दिक्कत थी। मोबाइल Phones में भी यहाँ पे लिमिटेशन ये थी कि चीज़ काफ़ी अच्छी थी, लेकिन यहाँ पे इसको एक्सेप्ट करने के लोग तैयार नहीं थे। ये चीज़ देखा तो नॉर्मली देखने चलाने में अच्छी लगती कि एक बार डेमोन्स्ट्रेशन वगैरह आपने दे दिया, लेकिन रेगुलरली अगर आप फ़ोन यूज़ करना है तो फ़ोन को यूज़ करने के अंदर हर चीज़ के अंदर इसको थोड़ी डिफिकल्टी हो जाएगी और नॉर्मली जो लोग हैं ना वो इस चीज़ को करना चाहते थे। और ऊपर से बात ये थी कि अगर आपने कोई 3D फोटोग्राफ ले ली, आप किसी भी सोशल मीडिया पर उसे शेयर नहीं कर सकते अपने अपने दोस्तों के साथ। ये भी एक काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम थी यहाँ पे। इसके साथ ही बात किया तो 3D कंटेंट को लेकर भी यहाँ प्रॉब्लम थी, वो थी क्वालिटी कंट्रोल की। अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो बहुत ही कम फिल्में जो 3D में बनाई जाती हैं, एग्जैक्टली जो फिल्में बनती है 3D में वो 3D दिमाग में रख के बनाई जाती है कि 3D film को कैसे बनाना है, मेजोरिटी फिल्में इंक्लूडिंग बॉलीवुड, हॉलीवुड, कोई भी आप ले ले, ज़्यादातर फिल्मों 2D में ही बनती है और उनका पोस्ट में कन्वर्जन किया जाता है 3D का, जिसके अंदर क्वालिटी उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती। इवन मार्वल की मूवीज खुद 3D में नहीं बन रही हैं, वो खुद 2D में बनती हैं और बाद में कन्वर्जन उनका किया जाता है ताकि 3D में वो बाद में दिखाई जा सके 3D थिएटर्स में, लेकिन प्राइमरली वो 2D में ही बन रही हैं। और यही सबसे बड़ी दिक्कत है कि एग्जैक्टली जो कंटेंट है वो काफी ज्यादा कम हो चुका है 3D का। कुछ फिल्में, कुछ एनिमेशन फिल्में, कुछ चीजें, लेकिन एग्जैक्टली जो कंटेंट कंज्यूम करने वाले वो काफी कम है। इवन एक बात की जाए तो पूरी दुनिया के अंदर जो cinema हॉल्स है, ऐसा लग रहा था कि 3D हर जगह टेक ओवर कर लेगा, लेकिन ये चीज़ नहीं कर पाए। दुनिया में कुछ लिमिटेड cinema हॉल्स ही जहाँ पे 3D चलता है और उनकी क्वांटिटी भी कम हुई है। और यूएस में तो 3D बहुत तेज़ी से कम है। यूएसए के अंदर वहाँ पे लोग फिल्में 2D में देखना पसंद करते हैं। इंडिया में अभी भी 3D का ट्रेंड है, लेकिन फिर भी 2D ज़्यादा प्रेफर किया जा रहा है एज कंपेयर टू 3D। सिर्फ कुछ फिल्मों के लिए जहाँ पे आपको ज़्यादा एक्शन या ज़्यादा चीज़ें रहती तो उसके लोग यहाँ पे 3D को ज़्यादा प्रेफर करते हैं, लेकिन फिर भी कंटेंट एक्चुअली में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कम हो चुका है 3D का। इसके साथ ही बात किया तो ये तो बताने की ज़रूरत है नहीं कि 3D कैमराज महंगे हैं, सब चीज़ें बहुत महंगी हैं और एक film बनाने से लेके मोबाइल फोन बनाने तक कॉस्ट ऑफ टेक्नोलॉजी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है। इवन बात की जाए तो यहाँ पे ग्लासेस के साथ भी एक प्रॉब्लम है। जो लोग चश्मा पहनते हैं उनको दूसरा चश्मा ऊपर लगाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है और एक चश्मा काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक क्रिएट कर सकता है। मतलब जब एक्टिव 3D होता था ना तो वहाँ तो ग्लासेस को चार्ज भी करना पड़ता था, तो वो एक अलग सरदर्द था और एक स्मूथ एक्सपीरियंस था ना ग्लासेस के साथ, वो अभी आपको देखने को नहीं मिला। और हर कोई ये चाहता था कि काश हम लोग 3D जैसा चाहता है वैसा एक्सपीरियंस कर ले, लेकिन बिना चश्मे के। इसी चीज़ के लिए आगे चल के ग्लास फ्री 3D को डेवलप किया जा रहा है, जहां पे एक ही प्रोजेक्टर रहेगा, एक ही स्क्रीन रहेगी और वो उस तरीके से बनाई जाएगी कि आपकी लेफ्ट और राइट आई को इस तरीके से टारगेट किया जा सके कि आपको चश्मा लगाने की जरूरत ना पड़े और जो अभी प्रॉब्लम सारी वो सारी प्रॉब्लम यहाँ पे 3D के साथ फुलफिल कर दी जाए। सिमिलर चीज़ हम लोग देख चुके हैं मोबाइल Phones वगैरह में, लेकिन ये चीज़ इतने ज़्यादा सक्सेसफुल रह नहीं पाई। लेकिन अब देखना है कि जैसे Avatar 2 आने वाली है, फ्यूचर में 3D movies आने वाली है, क्या इस चीज़ को यहाँ पे चेंज करती है? और ये देखना है कि एग्जैक्टली उनकी टेक्नोलॉजी में डिफरेंस क्या रहता है कि पास में जो प्रॉब्लम्स थी, यानी कि 10 साल पहले भी ऐसी टेक्नोलॉजी एग्जिस्ट करती थी लेकिन उसे स्केल अप नहीं कर पाए, तो क्या ये लोग अभी स्केल अप कर सकते हैं? ये एक देखने वाली बात है। और इसके साथ बात यहाँ पे ये कि क्या लोग जो रहते हैं क्या 3D को उतने अच्छे तरीके से अपनाएंगे? मतलब कुछ लोग काफ़ी ज़्यादा प्यार दिखाते हैं 3D को cinema हॉल्स में, लेकिन प्रोडक्ट खरीदते समय, गैजेट्स खरीदते समय वो चीज़ नहीं दिखाते। ये एक चीज़ है यहाँ पे। देखते हैं आने वाला फ्यूचर क्या होता है 3D का। होलोग्राफिक डिस्प्ले, इस टाइप की चीज़ें हम देखने सुनने में काफ़ी अच्छी लगती है, लेकिन प्रोडक्ट्स मार्केट में कभी चल नहीं पाते। देखते हैं आने वाला फ्यूचर क्या रहता है। आप लोगों को क्या लगता है 3D की कहानी यहाँ पे कैसी होगी, बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। आप लोगों ने आज तक कितनी फिल्में 3D में देखी है और आप लोग का एक्सपीरियंस कैसा है, ये भी बात नीचे कमेंट में बता सकते हो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.